अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my YouTube channel. आज हम बनाएंगे प्याज वाले karela. तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। हमने चार अदद दरमियानी साइज़ की प्याज लेनी है, उसको अच्छा सा काट ले लें बारीक बारीक। आधा किलो हमने karela लिए हैं, इसको भी हमने अच्छे काट लेने हैं। आधा कप तेल, इमली का पेस्ट लेना है, कलौंजी ली है हमने, ज़ीरा लिया है भुना हुआ कुटा हुआ, सौंफ और धनिया, इन सारी चीज़ों को हमने वन टेबल स्पून लेना है। नमक लिया है, पिसी हुई मिर्चें, कुटी हुई मिर्चें और हल्दी, ये सारी चीज़ें हमने वन टीस्पून लेनी है। वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लेना है। हमने कढ़ाई लेनी है। अब हमने इसमें तेल को ऐड करना है। तेल को अच्छी तरह से गर्म होने के लिए रख दें। फिर हमने इसमें करेलों को फ्राई करने हैं। गोल्डन ब्राउन होने तक हमने सारे करेलों को फ्राई करने हैं इसमें। अच्छी तरह से ये हमारे karela फ्राई हो चुके हैं गोल्डन ब्राउन। अब हमने इसको निकाल के सारे करेलों को ऐसे ही फ्राई कर लेना है। अब हमारा जितना ऑयल बचा है उसमें हमने प्याज ऐड करनी है। प्याज को बस हमने लाइट वाइट करना है, ब्राउन नहीं करनी है हमने प्याज को ज़्यादा। अब हमने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है प्याज में, अच्छी तरह से मिक्स करें। अब हमने ज़ीरा, सौंफ, धनिया और कलौंजी ऐड करनी है। इसको भी अच्छी तरह से मिक्स करें। अब हमने इसमें सारे मसाले ऐड करने हैं, नमक, पिसी हुई मिर्च, कुटी हुई मिर्च और हल्दी। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। फिर हमने इसमें फ्राई हुए karela ऐड करने हैं सारे। इन सारी चीज़ों को भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे हम।
सारी चीज़ों को हम पकने के लिए छोड़ देंगे। और ये हमारे भुन चुके हैं अच्छी तरह से karela और piyaz। अब हमने एंड में इसमें इमली का पानी ऐड करना है। इमली की जो पेस्ट हमने बना के रखा था उसको ऐड करके इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे हम। हमने इसको अच्छी तरह से और भुजाना है। फिर हमारे ये रेडी हो चुका है piyaz वाले karela। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो please like subscribe my YouTube channel. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।